दोस्तों भी आप हमारे सामने यहां पर देख सकते हो कि All-New Honda SP-160cc की यह गाड़ी लगई है बाइस आप यह गाड़ी जह हो टोटल दो मॉडल में आती है एक आती है फ्रंट डिस्क के साथ और एक आती है रियर डिस्क के साथ सिंगल चानल लई भी आपको सभी मॉडल में मिलता है रियर में डिस्क नहीं मिलता है वहीं अगर आप रियर डिस्क में भी खरीतते हो तो एक लाग 47,000 यानी 1,47,48,000 के आसपास जहारखण में अन्रोड प्राइस पड़ेगा सारा लोन, फाइन्स, इंसुरेंस, रेस्टरेशन, औल कम्प्लीट अन्रोड प्राइस पढ मिलता है इसके साथ साथ हॉर्नेट से इसका हैंडल भार लिया गया है इसके साथ साथ 6C और इंजन जो इस गाड़ी का है वह आपको यूनिकॉर 160 से लिया गया है यानि 160 से थोड़ा सा कहीं ज्यादा है पावर में और टॉर्क में कम है तो आज बात करेंगे क्या कुछ मिल साथ है इस इस मॉडल में इस फीचर में इस गाड़ी में सबसे पहले तो फ्रंट लुक आप यह देखे फ्रंट लुक आपको वाइज श्रक्षिन कुछ इस ताइप से मिलेगा हॉंडा का बैस मिलता है यहाँ पर डूल कलर टॉन के साथ मिलता है और यहाँ पर थोड़ा सा इसके साथ यह चिज़ है कि रस्वशन ना लगे जंग ना लगे इसके चलते हैं कंपणी फाइब बाड़ी का यूज़ करती है ताकि जंग का भी कोई प्रोब्लम ना हो बाकी आप देख सकते हैं इसके साथ मिलता है फ्रेंट टैर साइस की मैं बात कर लो तो यहां पे आपको और साथ बात करते हैं इसके इंजन सक्षन की तो यहां पर इसका इंजन जो देखो गए यह आपको मिलेगा 162 CC का 4-stroke single cylinder के साथ इसका इंजन मिलता है इंजन गार्ड मिलता है आपको यहां पर इंजन मोबिल के पास देखो गए तो इंजन ओल को अप्शन है यहां पर आपको क्रॉस कटिंग नहीं करते हुए कंपनी के साथ साथ सेल्फ का विए प्रावधान आपको दिया है बाकी बात करते हैं यहां पर इसके फ्यूल टैंक के कैपासिटी में जाती है इसके साथ साथ मेंटर कंसूल आप देख सकते हो डिस्टल है क्या कुछ फीचर्स में लाता है सबसे पहले तो भाई आपको मैं की दिखाता हूँ तो यह देख रहो काफी संदार और यह वीडियो में शूट कर रहा हूँ हो होराइजन हॉंडा डाल इस टर्न डिकेटर बाकी सारा कुछ आप यहां से सेट वेट कर सकते हो लेफ्ट हैं तो यहां पर पास लाइट मिलता है हाई बीम मिलता है और होर मिलता है यह चीज़ सबसे बेश लगी ना कि इसमें हजार लाइट का भी ऑप्चिन मिलता है यहां पर तो आपको एक्स्ट् स्ट्राप लॉंप है यानि कील स्वीच बोल सकते हैं इसको यहां पर सेल्फ का उप्चन है इसके साथ साथ सीठ हाइट की बात करें तो ओवराल इस गाड़ी का जो सीठ हाइट है वो 769 mm के आसपास इसका ओवराल सीठ है और वहीं इसकी ओवराल लेंच के बात करें तो 2061 mm के आसपास इसका करवेट है बाकी एक्जॉस्ट देख सकते हैं ध्यूस्ट पको कुछ इस सरीके से यहां पर आता है और यहां पर काफी थोड़ा से बड़ा कर दिया गया है यह जो नहीं और प्टाव सा मेरे ट्रेक है लगता है लेकिन आप बताए आपको कैसा लगता है मैट साड़ी गार्ड की बात करें, तो साड़ी गार्ड आप यहां पर देखो गए, फुली मेटल में, आपको यहां पर साड़ी गार्ड मिलता है, बागे रियर की टार सेक्शन की बात करें, तो कंपनी MRF का टार यूज करती है, 130 by 70 mm का 70 नींच के अलोइस बिल के साथ आपको यहा यहां पर देखो, चेन कबर के साथ साथ है, इसका रियर का फेंडर है, यह अटेश्ट है, तो इसका यह चीज आपको नहीं लगने पाएगा, यह चीज आपको मैं क्लियर कर देता हूँ, रियर की सस्पेंशन की और आजाते हैं, तो यहां पर आपको मोनो क्रॉस टाइप का तो भाई इस गाड़ी को लेने के लिए, आपको एट लिस्ट बीस से पचीस अजार उपया सो रूम में डाउन परमेंट करना होगा, आप काफी कम पैसो के साथ आप इस गाड़ी को फिनांस करा सकते हो, सिर्फ और से बीस सब पचीस अजार उपया जमा करिए, ओवराल इस बीस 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 देने वाली है, और तॉप इस गाड़ी का है, वो कही न कहीं 123, 124 के असब लगभग लगभग तॉप इस जाने वाला है, इसका मैं राइड इव्यू अभी नहीं किया हूँ, तो मैं जसी राइड रिव्यू करता हूँ, तो आपको बताता हूँ, ब्रेकि हमारे चैनल पर वीडियो देखने को मिलती है, चलिए, आज के लिए इतना ही मिलते हैं, नेक्स डे, नेक्स वीडियो के साथ तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, बंदे मात्रम,